नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, तेरह नवंबर शुभ शुक्रवार तुला राशि वाले लोगों को मिलेंगे दो बड़े शुभ समाचार। इन लोगों के जीवन में प्यार और पैसे की भरमार होने वाली हैं और इन लोगों के जीवन में कुछ ऐसी बड़ी बातें होंगी, कुछ ऐसे बड़े परिवर्तन होंगे जो इन लोगों को धन लाभ करवा सकता है, प्यार की प्राप्ति करवा सकता है और इन लोगों के सारे के सारे कष्टों से इन लोगों को छुटकारा दिलवा सकता है। ऐसे में आपको बताएंगे कि कौन सा क्षेत्र में कार्य करना आपके लिए शुभ होंगे, आपका लकी कलर कौन सा रहेगा और किस प्रकार से आप अपने दिन को शुभ बना सकते हैं, कौन सी वस्तुओं की खरीदारी करना भी आपके लिए शुभ हो सकता है। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिर तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि इस समय आपके जीवन में प्रेमी की भावनाओं को समझने का प्रयास कर सकते हैं। अविवाहितों को शादी का प्रस्ताव मिल सकता है। व्यापार व्यवसाय में भी आपको विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। आपके जीवन में आपको विशेष कामकाजों में सफलता हासिल होंगी और आपको मुंह मांगी इच्छाएं भी पूरी होंगी। आपका सारे का सारा सपना पूरे होंगे। आने वाला समय आपके लिए आनंददायक रह सकता है। नौकरी करने वालों को प्रमोशन मिल सकते हैं। व्यापार रोजगार में दिन दुगुने रात चौगुनी तरक्की हासिल कर सकते हैं। आपकी फूटी किस्मत भी चमकने वाली है। आपके द्वारा बनाई गई आर्थिक योजनाएं सफल होंगे। आपके धन संपत्ति में आकस्मिक वृद्धि होंगे। कार्यस्थल पर भी साथ काम करने वाले लोगों की आपकी पूरी सहायता मिल सकती है। घर परिवार के उम्मीदों पर खरे उतरने का समय आ चुका है। आप किसी सुखद यात्राओं पर जा सकते हैं। पुराना निवेशों का आपको फायदा हो सकता है। जीवन में लगातार आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं तथा आपको जीवन में धन संपत्ति की प्राप्ति होंगी। आप किसी सुखद यात्राओं पर जा सकते हैं। बच्चों की उन्नति से आपको गर्व महसूस होंगे। आपके स्वास्थ्य में सुधार हो सकता है तथा आपके इस समय आपको अचानक से धन दौलत की प्राप्ति होंगे। धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा से करियर में नए अवसर मिल सकते हैं और गौरीपुत्र गणेश जी की कृपा से अधिकारी का पूरा सहयोग मिल सकता है। नौकरी में पद पर पराक्रम में बढ़ोतरी होंगे। आपके पति पत्नी के बीच संबंध काफी अच्छे होंगे। आपका स्वास्थ्य भी काफी अच्छे होंगे। महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना भी आपके लिए काफी शुभ हो सकता है। अधिकारी भी आपके काम से काफी खुश होंगे। नया वाहन खरीद सकते हैं। अविवाहितों के लिए विवाह का प्रस्ताव आ सकता है। प्रेम प्रसंगों के कारण भी परिवार में विवाद होने की संभावना रह सकते हैं। ऐसे में थोड़ा सा वाणी पर संयम रखें। आपका समय आपके लिए काफी शुभ हो सकता है। आपके गरीबी के दिन भी समाप्त हो चुके हैं। आपके जीवन में धन दौलत की प्राप्ति होंगे। आपकी आर्थिक स्थितियां मजबूत बन सकती हैं। धन संबंधित परेशानी से छुटकारा मिल सकता है। आपके सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होंगे। आपको कई क्षेत्रों से अच्छा खासा फायदा मिल सकता है। अचानक से धन दौलत की प्राप्ति करने के अवसर मिल सकते हैं। आपकी सारी की सारी अधूरी इच्छाएं भी पूरी होंगी। अचानक से घर में मेहमानों का आगमन हो सकता है, जिनसे कि घर परिवार में खुशियां दुगनी होंगी। कार्यस्थल में चल रही परेशानियां भी, बाधाएं भी दूर होंगी और बिजनेस में कार्य क्षेत्र में आपको नया ऑफर मिल सकता है। गृहस्थ जीवन में भी आपकी मधुरता रह सकते हैं और आपके सभी अधूरे कार्य भी पूर्ण होंगे। आप लोगों का आने वाला समय बहुत ही अच्छा हो सकता है। धन कमाने के आपको कई नए अवसर मिल सकते हैं। जीवन के सभी प्रकार के दुख और दर्द और कष्ट भी समाप्त होंगे। पारिवारिक सुख सुविधा में वृद्धि होंगे। पुराने समय में किया गया धन निवेश भी आपको वर्तमान में लाभ दे सकता है। शिक्षा, नौकरी और व्यापार के क्षेत्र में आपको बड़ी खुशखबरी मिल सकती हैं। जितना हो सके दूसरों की भलाई के लिए कार्य करें। आप अपने सभी कार्यों में विजय की प्राप्ति कर सकते हैं। आपको अपने सच्चे प्यार की प्राप्ति होंगी तथा आप अपने जीवन में कामयाबी को प्राप्त कर सकते हैं। यह समय आपके लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। आपके जीवन में अलग अलग क्षेत्रों से काफ़ी नई और काफ़ी सकारात्मक जल्द ही आप कुछ अच्छी खुशखबरी की प्राप्ति कर सकते हैं। मित्रों, भगवान भोलेनाथ जी की कृपा से कारोबार के क्षेत्र में आपको चौगुनी गति से आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। आपके जीवन में आपको सदैव सफलता के हासिल होंगे। कार्य क्षेत्र में भी आपको विशेष बड़े और सुनहरे अवसरों की प्राप्ति हो सकते हैं। आप जो भी कार्य करेंगे, उनमें आपको विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। कार्य क्षेत्र में भी भोलेनाथ जी की कृपा से समाज में आपकी इज़्ज़त बढ़ सकती है। लोग आपकी राय लेकर कार्य करना पसंद कर सकते हैं। आपको लगातार कई अलग अलग जगहों से पैसों की प्राप्ति होंगे, धन दौलत में बढ़ोतरी होंगी, आपके सभी कार्य संपन्न होंगे। कार्य क्षेत्र में भी आपको विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी तथा व्यापार के क्षेत्र में अचानक से धन लाभ हो सकता है। आपको ससुराल पक्ष की ओर से शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगी। आपके समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होंगे। आपको भोलेनाथ जी की कृपा से जीवन में सदैव आगे बढ़ने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं, जिनके कारण आप अपने सुख समृद्धि में बढ़ोतरी कर सकते हैं। कार्य क्षेत्र में विशेष बड़े और सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होंगी, जिसमें आपको सोचने, समझने और कार्य करने के विशेष कॉफी विशेष अच्छे मौके मिल सकते हैं। आपका आने वाला समय बेहद शुभ रह सकता है। आपके ऊपर भी माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि सबसे अधिक रहेंगे। जबरदस्त लॉटरी लग सकते हैं। आप अपने व्यापार व्यवसाय में भारी मुनाफा कर सकते हैं। आप लोगों को सदा बेहतरीन कार्य को करने की खुशी प्राप्त होंगे। आपके जीवन में खुशियां ही अचानक हो सकते हैं। आपके जीवन के सभी प्रकार की परेशानियां और दुख तकलीफें, समस्याओं को दूर करने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। कार्य क्षेत्र में भी आपकी सोची समझी रणनीति आपके काम आ सकते हैं। आपको जीवन में सूर्यदेव जी की कृपा से आप अपने किसी पुराने निवेश का अच्छा लाभ प्राप्त कर सकोगे। घर परिवार का वातावरण भी काफी खुशहाली पूर्वक रह सकता है और घर परिवार की आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाने में आप काफी ज्यादा अहम भूमिका बना सकते हैं, जिनके कारण आपको मान सम्मान की प्राप्ति होंगे। आपके जीवन में विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगे। आपके द्वारा उधार दिया हुआ पैसा भी आपको वापस मिल सकता है। आप अपने जीवन में धन दौलत में बढ़ोतरी कर सकते हैं तथा बेरोजगार लोगों को रोजगार की प्राप्ति हो सकती है। आप अगर व्यापारी वर्ग के जातक हैं तो आप अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने का, व्यापार को आगे बढ़ाने का प्रयास कर सकते हैं, जो कि आपके काफ़ी हद तक सफल रह सकता है।
आप इस मौके में किसी नई चीज़ों की खरीदारी कर सकते हैं, शॉपिंग पर जा सकते हैं, बच्चों के लिए किसी नई चीज़ों की आप गिफ्ट कर सकते हैं। रोजाना आपके जीवन में कुछ ऐसी घटनाएं होती हैं जो आपके जीवन में आपको विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति करवाने वाली हैं। आपको जीवन में बेहतरीन बहुत सारे खुशियों की प्राप्ति होंगी, चौगुनी तरक्की मिल सकता है, आप लोगों की खोई हुई संपत्ति भी प्राप्त हो सकते हैं। इस समय आपको जीवन में शनिदेव जी का कृपा भी प्राप्त होंगे और आपको भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से कारोबार में आपको नए समझौते की प्राप्ति होंगी। आपके सोचने समझने का आपकी बढ़ोतरी होने वाली है। आपके कार्यस्थल पर भी आपके कामकाजों की तारीफें होंगी। आपके अच्छे व्यवहार से लोग प्रभावित हो सकते हैं।